Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
सोशल मीडिया पर Kenya के प्रधानमंत्री हैं रैला ओडिंगा का एक बयान सोशल मीडिया पर खूब वायरल है। ओडिंगा के बयान को सोशल मीडिया के जरिए शेयर कर Congress ने केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है। पूर्व केन्याई प्रधानमंत्री ने कहा कि उनके कार्यकाल के दौरान गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी ने ही उन्हें उस व्यापारिक घराने से मिलवाया था। अदानी को लेकर सीधे सीधे आरोप लगाए गए हैं। इस बयान के बाद Congress ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर आरोप लगाया कि नरेंद्र मोदी अदानी के एजेंट की तरह काम कर रहे हैं। Congress ने ओडिंगा के बयान पर शेयर करते हुए उनका वीडियो शेयर किया, साथ में लिखा कि Kenya के पूर्व प्रधानमंत्री का कहना है कि नरेंद्र मोदी ने मुझे अपने दोस्त गौतम अदानी और उनके बिजनेस के बारे में बताया, अदानी के अलग अलग प्रोजेक्ट के बारे में भी जानकारी दी। इतना ही नहीं, नरेंद्र मोदी ने केन्याई डेलीगेशन को गुजरात बुलाकर अदानी के कारोबार के बारे में विस्तार से समझाया। नरेंद्र मोदी का साफ फंडा है, विदेश जाऊंगा, दोस्त को धंधा दिलाऊंगा और खूब अमीर बनाऊंगा। Kenya के पूर्व प्रधानमंत्री ओडिंगा का यह भी कहना है कि नरेंद्र मोदी ने मुझे अपने दोस्त गौतम अदानी और उनके बिजनेस के बारे में बताया था। अदानी के अलग अलग प्रोजेक्ट के बारे में भी नरेंद्र मोदी ने ही हमें जानकारी दी थी। इसी को लेकर Congress के नेता जयराम रमेश ने भी सोशल मीडिया पर एक पोस्ट लिखा। उसमें लिखा कि मोदानी फिर से चर्चा में है, इस बार Kenya में। यह निश्चित रूप से मोदी द्वारा खुद को नॉन बायोलॉजिकल प्रधानमंत्री के रूप में घोषित करने के पहले की बात है। अदानी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर Congress नेता Rahul Gandhi कई बार आरोप लगाते रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जहां भी जाते हैं वहां अपने दोस्त अदानी के लिए बिजनेस डील करके आते हैं। अब Kenya के पूर्व पीएम का जो बयान है वो खूब वायरल हो रहा है। Kenya के पीएम को वीडियो में ये कहते हुए सुना जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Kenya सरकार के साथ एक मिशन को गुजरात आने के लिए कहा और मुझे इन कंपनियों के बुनियादी ढांचे परियोजनाओं को देखने का मौका मिला, जिसमें बंदरगाह, बिजली संयंत्र, रेलवे लाइन, भारत सरकार द्वारा दान की गई विकसित हवाई पट्टी शामिल है। मैं अदानी समूह की कंपनियों के बारे में बात कर रहा हूं। वैसे सबसे खास बात यह है कि ओडिंगा का यह बयान तब सामने आया है जब Kenya के मुख्य हवाई अड्डे को चलाने के लिए अदानी समूह के प्रस्ताव का विरोध हो रहा है और एक अदालत द्वारा इसे निलंबित कर दिया गया है। इस बयान पर इतना फोकस इसलिए भी है क्योंकि हाल ही में 10 और 11 अक्टूबर को adani energy साइंसियंस लिमिटेड Kenya में एक बड़ी डील करके आई है। ये डील इसलिए भी अहम है क्योंकि Kenya में अदानी समूह के लिए एक अन्य प्रोजेक्ट को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। यह प्रोजेक्ट Kenya के एयरपोर्ट से जुड़ा हुआ है। नई डील क्या है इसे भी समझ लीजिए। अदानी समूह की कंपनी ने 30 सालों के लिए मेन बिजली transmission लाइनों के निर्माण और संचालन के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। Kenya के ऊर्जा विभाग के मंत्रिमंडलीय सचिव हैं ओपियो, और ओपियो ने यह जानकारी दी। ये deal Kenya electricity transmission company limited के साथ की गई है। किस प्रोजेक्ट में दिक्कतें आ रही हैं तो अदानी समूह के साथ Kenya सरकार ने एयरपोर्ट के लिए एक समझौते का विरोध कर रही है। Kenya की सरकार अदानी समूह के साथ निर्माण और संचालन समझौते के तहत जोमो केन्याटा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का आधुनिकीकरण किया जाएगा और यह एक अतिरिक्त रनवे टर्मिनल का भी निर्माण होगा। यहां पर समझौते के तहत अदानी समूह 30 सालों तक हवाई अड्डे का संचालन करेगा, जिसका स्थानीय स्तर पर विरोध हो रहा है। बीते दिनों ही यूनिसन्स ने इस मामले को लेकर हड़ताल किया था और इस वजह से एयरलाइन सर्विसेज में दिक्कतें भी आई थी। भारत और Kenya के संबंध काफी पुराने हैं और अब तक जाना जाता है कि जिसका उल्लेख आपको हर जगह मिलेगा कि इन दोनों देशों के बीच में सबसे ज्यादा मसाले के व्यापार को लेकर भी लोगों के बीच में चर्चा रही है। अब अदानी और Kenya की जो प्रोजेक्ट हैं उसको लेकर Congress ने बड़ा आरोप लगाया है। आप देखते रहिए News Tak.